मान लीजिए कि आप एक ऑडियो एम्पलीफायर बना रहे हैं और उस एम्पलीफायर में जो वॉल्यूम बेस ट्रेबल के लिए जो पोटेंशियोमीटर आप उपयोग कर रहे हैं वो एक एनालॉग पोटेंशियोमीटर है और एनालॉग प्रोसेस काफ़ी पुराना भी हो चुकी है। सो, आज के इस वीडियो एपिसोड में आप देख पाएंगे कि कैसे एक डिजिटल पोटेंशियोमीटर कैसे बनाया जाए। यदि आप नहीं जानते पोटेंशियोमीटर कैसे काम करते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक एनालॉग वैल्यू को पुल अप और पुल डाउन करने के लिए जो पोटेंशियल प्रोसेस है उसको ही पोटेंशियोमीटर का काम है। सो डिजिटली वो काम हम करने वाले हैं। और डिजिटल पोटेंशियोमीटर यदि आप नहीं जानते तो मैं बताऊंगा कि एक हाई फाई ऑडियो सिस्टम में जो इनकोडर रहते हैं, जो कंटिन्यू रोटेट होते हैं, जिसका कोई एंड नहीं होता, वही डिजिटल पोटेंशियोमीटर है। क्योंकि उससे आप बेस ट्रेबल और भी सारे चीज़ आप कंट्रोल कर सकते हैं एक ही पोटेंशियोमीटर से। सो दैट्स इट. और ये सारे प्रोसेस मैं आज आर्डिनो के द्वारा करने वाला हूँ, क्योंकि Arduino has a ten bit ADC, even eight bit digital output. So मुझे लगता है कि ये काफ़ी रेजोल्यूशन होगा एक डिजिटल पोटेंशियोमीटर को सही ढंग से ऑपरेट करने के लिए। सो गाइस, और एक बात, यदि आप चाहते हैं कि आपके लिए कोई मैं स्पेसिफिक वीडियो बनाऊं तो आपका जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट आप कम्युनिटी पोस्ट में लिख सकते हैं। हर हफ्ते हर वीक में मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ उस, उस सब्जेक्ट के ऊपर। सो गाइस, चलिए देखते हैं कि ये डिजिटल पोटेंशियोमीटर एक्चुअली काम कैसे करते हैं।
Digital potentiometer, ये बात दिमाग में आते ही आपके मन में ये भी आ सकता है कि एक एलईडी के ब्राइटनेस जैसे इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट किया जाते हैं, वैसे ही प्रोसेस में शायद वॉल्यूम को भी कंट्रोल किया जा सकता है। ना, बिल्कुल ये बिल्कुल रॉन्ग है, आप बिल्कुल रॉन्ग सोच रहे होंगे, क्योंकि इस प्रोसेस में ये तो पॉसिबल नहीं है। आपके मन में डाउट है तो चलिए इसको एक बार चेक करके देखते हैं। तो फाइनली कोड अपलोड करने के बाद आप यहाँ देख पा रहे हैं कि मेरे एलईडी के ब्राइटनेस बहुत ही बेहतर ढंग से इंक्रीज और बहुत ही बेहतर ढंग से डिक्रीज भी हो रहा है। ओके, चलिए एक बार सिग्नल का एनालाइज करके देखते हैं। तो इसीलिए मैंने ऑसिलोस्कोप को प्रूफ इसके साथ कनेक्ट कर लिया और देखिए ये प्रोसेस बिल्कुल ड्यूटी साइकिल के ऊपर डिपेंड है, जो 100% duty cycle that means full brightness और 0% duty cycle that means low brightness. यदि मैं फ्रीक्वेंसी को एनालाइज करूँ तो यहाँ देख पाएंगे कि आप 976 हर्ट्ज है, जो कि आर्डिनो के टाइमर ज़ीरो है। यहाँ मैं एक class D two watt audio amplifier का उपयोग करने वाला हूँ साउंड आउटपुट के लिए, जो मुझे लगता है ये काफ़ी होगा। तो पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई को इसके साथ मैं कनेक्ट कर लूँगा और उसके बाद यहाँ मैं एक एन पी एन ट्रांजिस्टर का उपयोग करने वाला हूँ। इसका काम है ऑडियो इनपुट सोर्स को पुल डाउन करना। पुल डाउन प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद अब हमें एक इनपुट ऑडियो सोर्स चाहिए। सो इसीलिए मैं यहाँ एक ब्लूटूथ मॉड्यूल का उपयोग करने वाला हूँ। तो इसको मैं पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ जोड़ दूंगा और इस ब्लूटूथ मॉड्यूल के आउटपुट सोर्स को इस एम्पलीफायर के इनपुट सोर्स में कनेक्ट कर लूँगा। उसके बाद मेरे सेल फोन में मैं इस ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट कर लूँगा और फाइनली मैं एक उस फ्री कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक को भी प्ले करूँगा। और देखिए म्यूज़िक तो वैसे बहुत ही लाउडली प्रोड्यूस हो रहा है, मगर जब मैं वॉल्यूम को डिक्रीज करूँ तो आप देख पाएंगे कि ये साउंड 8 बिट की तरह महसूस हो रहा है, क्योंकि आर्डुइनो का जो रेजोल्यूशन है वो 8 बिट है। और वैसे तो ये डिक्रीज और इंक्रीज प्रोसेस ड्यूटी साइकिल के द्वारा प्रोसेस हो रहा है, सो इसीलिए ये प्रोसेस एकदम गलत प्रोसेस है। सो आप देख ही पा रहे हैं कि इस प्रोसेस से एक सही डिजिटल पोटेंशियोमीटर बनाना बिल्कुल मुमकिन नहीं है। तो मेरे पास और एक प्रोसेस है, तो चलिए उस प्रोसेस में एक बेहतर पोटेंशियोमीटर बनाते हैं। ये है PT2322 sound processor IC। हाँ, ये काफ़ी पॉपुलर है, मगर मेरे पास और भी एक IC है, वो है PT2258। ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है साइज़ में, सो इसलिए मैं इस छोटे IC को यूज़ करने वाला हूँ। इसको यूज़ करने से पहले चलिए इस IC का डेटा शीट एक बार चेक कर लेते हैं। ये है IC के डेटा शीट और इस डेटा शीट में आप देख पा रहे हैं ये एक 6 channel electronics volume control IC है और ये IC 0 dB से 79 dB तक मैक्सिमम जा सकते हैं और 1 dB पर स्टेप है। दैट मीन्स हम 79 dB तक मैक्सिमम स्टेप ले सकते हैं। और ये देखिए SD and SCL pin, that means ये IC I square C protocol में कंट्रोल होने वाले हैं। और ये है IC के सारे इनपुट एंड आउटपुट पिन जिससे हम अपने हार्डवेयर को कनेक्ट करने वाले हैं। और ये IC का SD and SCL protocol कैसे होगा वो सिस्टम है। और इस IC का मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 100 किलो हर्ट्ज। दैट मीन्स ये IC को सही ढंग से ऑपरेट करने के लिए हमें आर्डिनो को 100 किलो हर्ट्ज में सेट करना होगा। और इस IC को बहुत ही सही ढंग से उपयोग करने के लिए मैंने इस IC को इस प्रकार से बना लिया। इससे फ़ायदा मुझे ये होने वाला है कि ब्रेडबोर्ड में मैं सारे पिन को बहुत ही सही ढंग से एक्सेस कर पाऊँ। सो ये सारे चीज़ दिमाग में रखते हुए मैंने इस बोर्ड को अपने ब्रेडबोर्ड पर माउंट कर लिया और अकॉर्डिंग टू माय डायग्राम मैंने ये सारे कनेक्शन को बहुत ही सही ढंग से कर लिया। तो चलिए एक बार कोड पर नज़र डालते हैं। और लकीली मुझे इस IC के एक लाइब्रेरी भी मिल चुका है जिसको बनाया है सनडुटकन, और जिससे मेरा काम बहुत ही आसान हो चुका है। और उस फ़ायदे को लेते हुए मैंने अपने कोड को राइट किया और आप देख पा रहे हैं ये कोड बहुत ही आसान है। अब यदि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे डाउनलोड करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जस्ट मैं यहाँ चैनल वन का ही मेंशन किया हूँ, आप चाहे तो और भी चैनल का मेंशन कर सकते हैं। और देखिए ये है फाइनल रिजल्ट 79 स्टेप। सो इस बटन को 79 स्टेप प्रेस करके हम वॉल्यूम को मैक्सिमम कर सकते हैं। uh, चाहे तो वॉल्यूम हम डाउन भी कर सकते हैं 79 टाइम प्रेस करके। सो ये था फाइनल आउटपुट। तो चाहे तो आप इसके जगह में इनकोडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और यदि आप चाहे तो इसको और भी बेहतर ढंग से देखना चाहे तो आप एक डिस्प्ले का भी उपयोग कर सकते हैं। शायद मैं फिर कभी इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं। तो गाइस आज के लिए इतना ही। यदि आपको इस वीडियो पसंद आया तो आप बेशक इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। यदि इस वीडियो आपको पसंद नहीं आया तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।